नमस्कार साथियों, CASS Classes में मैं चंद्रहास आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, HSSC का जो चेयरमैन है भोपाल सिंह जी, उन्होंने कुछ एग्ज़ाम्स को लेकर घोषणा की थी। हरियाणा के अंदर होने वाली भर्तियों के बारे में उन्होंने बहुत जल्द ही एग्ज़ाम होने की घोषणा की थी। आज उसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे कि HSSC का जो चेयरमैन है भोपाल सिंह, उसने कौन-कौन सी घोषणाएं की हैं और आपके लिए वो घोषणा कितनी लाभदायक है, आज उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल पर घूमकर अवश्य देखें, चैनल पर विजिट करके देखें। हमारे से यदि आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं भोपाल सिंह ने क्या कहा था। भोपाल सिंह जो HSSC का चेयरमैन है, उसने परसों, परसों की घटना है ये जो कल के न्यूज़पेपर में थी, उन्होंने सबसे पहले ये बताया था, दैनिक सवेरा कोई अखबार है, न्यूज़पेपर है, उससे बताया था, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग अब अंतिम परिणाम के साथ ही जारी करेगा विस्तृत परिणाम। कहने का मतलब HSSC का जो चेयरमैन था भोपाल सिंह, उसने ये फैसला लिया है कि जो आंसर की बच्चों से पहले दी जाती थी, अब वो आंसर की जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसी के आधार पर दी जाएगी। कहने का मतलब जब आपका फाइनल रिजल्ट आएगा, जब आपका सिलेक्शन होगा, तभी पता लगेगा आंसर की में आपके कितने नंबर थे और आपके कितने आंसर की में क्वेश्चन ठीक थे। ये सब कुछ आंसर की से संबंधित जो भी चीज़ें हैं वो फाइनल रिजल्ट में पता लगेगी, पहले ही पहले ही इनका पता नहीं लगेगा। अभी तक हरियाणा प्रदेश में अस्सी हज़ार से ज़्यादा भर्तियाँ हुई है, पच्चीस हज़ार से ज़्यादा की प्रक्रिया शुरू है। वो कह रहा है भोपाल सिंह कि अब तक हरियाणा के अंदर लगभग अस्सी हज़ार वैकेंसी जो भर्तियां हैं, वैकेंसी है, वो भरी जा चुकी है और लगभग पच्चीस हज़ार पर प्रक्रिया शुरू हुई है। मतलब अभी बहुत जल्द एग्ज़ाम होगा और बहुत जल्द आप HSS की अच्छे तरीके से तैयारी करें और आपके हाथ में भी सरकारी नौकरी होगी, ये भी आप देखना यदि आप मेहनत करते हैं तो। फाइनल, फाइनल आंसर भी अंतिम परिणाम के दिन जारी होंगे, ये हम आपसे बता चुके हैं कि वो कह रहा है कि आंसर की भी अंतिम जो परिणाम आएगा, आपका जो मेरिट लिस्ट आएगा, आपका जो सिलेक्शन आएगा, ज्वाइनिंग आएगा, उसी के आधार पर आपको पता लगेगा। जैसे मान लो कि आज आपने कोई भी हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम दिया और हरियाणा पुलिस में आपका सिलेक्शन हो गया, तो उस बोर्ड आंसर की पहले जारी नहीं करेगा। जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपका रोल नंबर मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे, उसी दिन आपको आंसर की का पता चलेगा, पहले आंसर की नहीं बताएगा। अंतिम परिणाम रोल नंबर के अनुसार नहीं, मेरिट के अनुसार जारी होगा। अंतिम जो परिणाम है वो मेरिट के आधार पर जारी होगा कि आपके कितने नंबर थे, कौन सा स्थान आपको मिला है। ठीक है, कमांडो के तीन सौ, तीन सौ उनहत्तर पदों पर जल्द भर, भर्ती प्रक्रिया होगी। तीन सौ उनहत्तर ही है शायद, या तीन सौ तिरसठ, तीन सौ तिरसठ या तीन सौ उनहत्तर पदों पर बहुत जल्द भर्ती प्रक्रिया होगी। हरियाणा पुलिस के अंदर कमांडो की वैकेंसियाँ निकली हुई थी, आप में से काफ़ी स्टूडेंटों ने वो फॉर्म वगैरह फिल कर रखा होगा, तो आप तैयारी कर लें। कमांडो की जो 300 कुछ पोस्ट है, साढ़े तीन सौ के समथिंग जो पोस्ट है, उनके ऊपर बहुत जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। ठीक है साथियों, वेटिंग लिस्ट भी मेरिट के आधार पर जारी होगी। ये तो दैनिक सवेरा ग्रुप से बातचीत करते हुए भोपाल सिंह ने परसों बातचीत के दौरान ये बात कही थी। लेकिन आज के न्यूज़पेपर में, आज के दैनिक सवेरा के अंदर क्या आया है वो देखें। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग आगामी अगस्त में शुरू होगी बीस हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया। भाई साहब कमाल की बात है कि जो अगस्त आएगा, अब की बार अगस्त जो आएगा, इसके अंदर हरियाणा के अंदर बीस हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। बीस हज़ार पद थोड़े नहीं होते, यदि आप मेहनत करेंगे तो अब की बार उस, उस बीस हज़ार में आपका नाम होगा ही होगा। बीस हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया अगस्त में शुरू होगी, मात्र जून और जुलाई बचा है, जून जुलाई बचा है, बचा है, आप पढ़ लीजिए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो जाकर देख लीजिए, haryana gk की बहुत बेहतरीन वीडियो हमने बना रखी है। चैनल पर नए हैं तो चैनल पर घूम के देखें, प्लेलिस्ट में जाएं, haryana gk for Haryana police, वहां पर हमने full haryana gk करवा रखी, बिल्कुल फ्री है, सबसे जहर तरीके से हमने करवा रखी, सबसे अलग तरीके से हमने haryana gk करवा रखी आपको। चलिए चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं भाई। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह ने दैनिक सवेरा के साथ बातचीत करते हुए एक खुलासा किया है, लाखों बेरोजगार कर रहे हैं भर्ती प्रक्रिया शुरू होने का इंतजार। बिल्कुल बात है, बेरोजगारी में नंबर वन हो चुका हरियाणा, और अब भी ये कह रहे हैं कि लाखों बेरोजगार है वो भर्ती प्रक्रिया शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं। वो तो करेंगे ही, इनके कहने से या ना करने से कुछ नहीं, वो तो इंतजार तो होगा ही। हालांकि लिखित परीक्षा जो होगी उसका शेड्यूल जारी नहीं किया गया है, किसके कारण? कोरोना के कारण। पीजीटी, टीजीटी और पुलिस की भर्ती शुरू होगी। पीजीटी और जो टीजीटी है और पुलिस की भर्ती प्रक्रिया है वो भी शुरू होगी। इसी के साथ साथ में सीईटी टेस्ट की आवश्यकता के अनुसार सीईटी टेस्ट भी लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण में कमी आई है, प्रदेश सरकार की तरफ से परीक्षा आयोजित करने के लिए हरी झंडी मिली तो आदेश आगामी अगस्त में यह शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। अध्यक्ष भोपाल सिंह ने जोर देकर कहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग के मापदंड अपनाते हुए अपनाते हुए परीक्षा लेने के लिए तैयार हैं। उन्होंने पुलिस के सात हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया का शेड्यूल भी आगामी अगस्त में जारी कर दिया जाएगा। हरियाणा पुलिस की जो सात हज़ार भर्ती प्रक्रिया चली हुई है, सात हज़ार जो भर्ती प्रक्रिया पेंडिंग में है हरियाणा पुलिस की, उसके ऊपर भी अगस्त में शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा, अगस्त में होगी। तो आप भी यदि हरियाणा पुलिस में खाकी वर्दी पहनने की एक आस देख रहे हैं, आपके अंदर भी जुनून है हरियाणा पुलिस में लगने का, तो आप बेहतरीन तैयारी करें, अगस्त में शायद आपका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। इसी के साथ साथ में gram schiv, कैनाल पटवारी और जो पटवारी है उसकी परीक्षा भी बहुत जल्द आयोजित की जा सकती है, ये भी इसमें लिखा हुआ है। तो ये सभी चीज़ें थी। सीईटी का भी एग्ज़ाम होगा, ग्राम सचिव, कैनाल पटवारी, पुलिस, ये सभी एग्ज़ाम होंगे। कहने का मतलब हरियाणा प्रदेश के अंदर लगभग बीस हज़ार पदों पर बहुत जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। अगस्त तक एग्ज़ाम होने की संभावना, अगस्त, सितंबर या अक्टूबर में एग्ज़ाम हो जाएंगे और लगभग अब की बार दो हज़ार इक्कीस के अंदर आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। यदि आप तैयारी करते हैं तो अब की बार भगवान करे कि आपको नौकरी मिले। दो हज़ार इक्कीस में आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक सिद्ध हो, आपके लिए सौभाग्यशाली सिद्ध हो और आपके लिए मतलब कह-, कुछ भी कहें तो कम है, लेकिन आप तैयारी करें और तैयारी करेंगे तभी आपको नौकरी मिल पाएगी। धन्यवाद साथियों। यदि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना। बहुत जल्द मिलेंगे, कल से, कल से क्या नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, नेक्स्ट क्लास नहीं, नेक्स्ट न्यूज़ जो भी आएगी वो हम आपको बताएंगे। लेकिन आप हमारे साथ में बने रहें और जितना प्यार और सहयोग आपने दिया है उतना लगातार प्यार और सहयोग बनाकर रखिएगा। धन्यवाद।